हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है। आज का यह वीडियो आप सभी स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, न सिर्फ क्लास टेंथ स्टूडेंट्स के लिए बल्कि नाइन्थ से ट्वेल्थ तक के जितने भी स्टूडेंट्स हैं आप सभी के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होगी। तो आप पूरा शुरू से लास्ट तक देखते रहें ताकि आपको सारी चीज़ें अच्छे से पता चल सके। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि आज शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी का सरकार के साथ मीटिंग था। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के तरफ से ये कमेंट करके पूछे जा रहे थे कि सर मीटिंग में क्या हुआ, इसके बारे में हमें जानकारी दे। तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा जो मीटिंग हुई थी वो सिर्फ न सिर्फ class twelfth board examinations cancel करने को लेके हुई थी, बल्कि आगे एजुकेशन सिस्टम कैसा होगा इसके बारे में भी हुई है। तो जो गुप्त बातें हैं वो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। फ़िलहाल जो आज की मीटिंग रही तो उसमें जो भी बात डिस्कशन हुई वो अभी आउट नहीं हुई है, लेकिन मैं आप लोग को एक बात बताना चाहूँगा कि कल डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी फिर से लाइव आएंगे और लाइव आने के बाद एजुकेशन के बारे में आप लोग को बताएंगे। तो ये जो एजुकेशन के बारे में आप लोग को रिलेटेड बताने वाले हैं वो न सिर्फ ट्वेल्थ के बारे में बताएंगे आपको कि बोर्ड एग्जामिनेशन का आगे क्या करना है, कैंसिल करना है या फिर कैसे होना है, नहीं होगा। न सिर्फ ट्वेल्थ के बारे में बताएंगे बल्कि आगे एजुकेशन सिस्टम और कैसा रहने वाला है, कैसे पढ़ाई चलने वाली है, इसके बारे में बताएंगे। जिसमें टेंथ के बारे में, अलेवेंथ के बारे में, नाइन्थ के बारे में, मतलब जो नया हम लोग का एजुकेशन सिस्टम है एन ई पी, तो उसके बारे में भी हमें जानकारी दे सकते हैं। हाल ही में cbse की तरफ से एक नोटिस निकाला गया था जिसमें उस नोटिस में ये बताया गया था कि अब से स्ट्रीम सिलेक्शन नहीं होगा। तो स्ट्रीम सिलेक्शन नहीं होगा तो स्टूडेंट्स के मन में बहुत तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं, सर आगे नीट के लिए हमें कौन सा सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन कर रखें, हमें जे जे ई करना है, मेंस करना है, तो हम कौन सा सब्जेक्ट चुने, क्योंकि पहले जो सब्जेक्ट था वो साइंस स्ट्रीम वाले ही आई I T J E करते थे या फिर नीट के लिए बायोलॉजी पढ़ना पड़ता था। तो अभी सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन क्या होगा, क्योंकि स्ट्रीम सिलेक्शन तो अब हमें नहीं मिल रहा है, साइंस आर्ट्स कॉमर्स अब नहीं चुनना है, तो फिर सब्जेक्ट का हम कैसे सब्जेक्ट चुनें, हम कौन कौन सा सब्जेक्ट ले कि हम नीट कर सकते हैं, कौन कौन सा सब्जेक्ट ले कि आई I T कर सकते हैं। तो ये सारे कन्फ्यूज़न कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स के मन में आ रहे होंगे। और जो भी नई एजुकेशन पॉलिसी है, आगे एजुकेशन सिस्टम क्या होगा, इन सब चीज़ों के बारे में कल डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी, कल यानी कि 18 मई को डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी 11 बजे से आपको जानकारी देंगे। और सिर्फ न सिर्फ एजुके ये एन ई पी सिर्फ स्ट्रीम सिलेक्शन के बारे में बता सकते हैं, बल्कि बहुत सारी चीज़ों के बारे में आपको बताएंगे कि आगे और पढ़ाई कैसी होनी है, क्योंकि अब जो आपकी पढ़ाई होने वाली है पहले से काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट होने वाला है। जैसे आपके पहले जो बोर्ड एग्जामिनेशंस होते थे क्लास टेंथ का, उसके बाद ट्वेल्थ का, तो जैसे कि आपको जो एन ई पी निकाला गया था तो उस टाइम मैंने वीडियो बनाया था, उस टाइम भी मैंने आप लोग को ये बात बताया था कि जो बोर्ड एग्जामिनेशन है टेंथ का, ये ख़त्म होगा और सेमेस्टर वाइज एग्जामिनेशन होगा और ये स्टार्ट होगा क्लास नाइन्थ से ही, ठीक है। तो नाइन्थ से ट्वेल्थ तक के जितने भी स्टूडेंट्स होंगे, नाइन्थ से ट्वेल्थ तक जितने भी एग्ज़ाम हुए होंगे सेमेस्टर वाइज छः छः महीना में एग्जामिनेशन होगा। तो उसके बाद डायरेक्ट ट्वेल्थ के बाद जब भी जो भी आपकी मार्कशीट आएगी तो नाइन्थ से ट्वेल्थ तक के सारे आपके रिकॉर्ड उसमें होंगे, तो वो आपकी एक ओरिजिनल मार्कशीट होगी। तो इन सब चीज़ों के बारे में भी आपको जानकारी दे, दे सकते हैं। तो कल देखते हैं ग्यारह बजे कैसा और क्या-क्या चीज़ें जो है हमें डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी के तरफ से बताया जाता है। फ़िलहाल आज की मीटिंग में कुछ खास चीज़ें जो है निकल के सामने नहीं आई है और जो भी चीज़ें हैं वो आपको कल डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी बताएंगे। और ख़ास करके आज की जो मीटिंग स्टूडेंट्स को पता था कि जो क्लास ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट्स हैं उनको खास करके ये बात पता था कि आज की जो मीटिंग हो रही है उनको ऐसा लग रहा था सिर्फ बोर्ड एग्जामिनेशंस कैंसिल करने को लेके या फिर आगे कैसे होना है उसके लिए हो रही है, बल्कि न सिर्फ बोर्ड एग्जामिनेशंस को कैंसिल करने को लेके बल्कि बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में भी हुई है, ठीक है। तो ये कुछ ज़रूरी इन्फॉर्मेशन थी जो कि अभी तक आउट नहीं हुई है और सारी चीज़ों को गुप्त रखा गया है। तो अब देखते हैं कल आगे और किन-किन चीज़ों के बारे में हमें जानकारी मिलती है। जो भी चीज़ें बताई जाएंगी तो वो मैं आपको खैर बता ही दूंगा। आप चाहे तो उनका लाइव इंटरेक्शन भी देख सकते हैं ट्विटर पे, लेकिन उनका जो लाइव इंटरेक्शन होता है बहुत बड़ा होता है और बहुत सारी चीज़ों के बारे में हमें जानकारी देते हैं। लेकिन मैं आप लोग को जो बताता हूँ उसमें सिर्फ जो मेन चीज़ें होती हैं जो आप सभी के लिए इम्पोर्टेंट होती है, ज़रूरी होती हैं, तो उन्हीं चीज़ों के बारे में आप लोगों को बताता हूँ। सारी चीज़ों के बारे में आप लोगों को नहीं बताता, जो ज़रूरी होंगी वही आपको मैं बताऊँगा ताकि आपका समय बच सके। और जो भी इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं आप तक पहुंचा दूंगा। तब तक हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.